एक और सर बात कहना चाहूँगा कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपको प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है तो आप एक बार उसको अंग्रेजी में जरूर पढ़ें, कई बार वो चीज़ें हल हो जाती हैं।
हम्म हम्म आसान हो जाता है।
जी
I R की सबसे अच्छी चीज सर, यहाँ बहुत घुमावदार क्वेश्चन नहीं है, जैसा मैंने हिस्ट्री फर्स्ट एपिसोड में कहा।
अब जैसे कोई क्वेश्चन डायरेक्ट current affairs पे आया तो मैक्सिमम current affairs उसका यूज़ हो रहा है, लेकिन सर जो नॉर्मल क्वेश्चंस भी हैं, जब उसमें हम फैक्ट्स दे रहे हैं, डेटा पॉइंट्स दे रहे हैं या करंट से लिंक कर रहे हैं।
पर्यावरण की मूलतः समस्याएं मुख्य परीक्षा के लिए, वैश्विक स्तर पे या राष्ट्रीय स्तर पे जो कुछ एक्ट बने हैं या उसको ठीक करने के, दुरुस्त करने के जो उपाय किए गए हैं वो।
ये मैं हमेशा कहता हूं, ये इंग्लिश और हिंदी का युद्ध नहीं है बेटा, समझ का युद्ध है, आपके पास इंफॉर्मेशन का युद्ध है, एनालिसिस का युद्ध है।
दोस्तों, civil services mains examination preparation strategy की ये सीरीज टू है। आज हम बात करने वाले हैं विभिन्न बिंदुओं पर और वो सब्जेक्ट हैं governance. governance के लिए बात करेंगे मंजेश कुमार जी, और आप बात करेंगे current affairs की हमारे अभिषेक जी, एनवायरनमेंट की बात करेंगे संजीव जी, और इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए है हमारे साथ कमलदेव जी। तो सबसे पहले तो आप सभी का स्वागत इस एपिसोड पर, और दोस्तों मैं हूं बी सिंह। तो <clears throat> Manjesh जी, governance एक ऐसा टॉपिक है जो बड़ा कंटेम्प्रेरी है और बहुत सारे सवाल ऐसे पूछे जाते हैं जो पिछले एक साल में, दो साल में वो चर्चा का विषय रहे हैं। तो आप इस सब्जेक्ट को मेंस ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के हिसाब से कैसे देखते हैं और स्टूडेंट्स को क्या सलाह देंगे कि आप कैसे इसको तैयार करो?
जी सर, एक्चुअली जो governance का पोर्शन है वो हम कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन का पॉलिसी बेस्ड एप्लीकेशन है कि सरकारें क्या पॉलिसी बना रही हैं, कानून कैसे बन रहे हैं, योजनाएं क्या चल रही हैं, कार्यक्रम क्या चल रहा है।
हम्म
तो अगर किसी को governance का टॉपिक करना है तो वो इसको सेग्रीगेशन या एलिनेशन में करने की बजाय कॉन्स्टिट्यूशन को आधार बनाकर करे।
हम्म
तो सबसे पहली बात कि कोई भी चीज़ अगर मान लीजिए कि governance का टॉपिक है तो उसमें हेल्थ है, एजुकेशन है, पॉपुलेशन है, तो अब इन सारी चीज़ों का बेस कॉन्स्टिट्यूशन में है, directive principles of state policy में है।
हम्म
तो सबसे पहली बात कि governance के किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले हम ये ढूंढें कि कॉन्स्टिट्यूशन में उसका बेस कहाँ है।
बेस कहाँ है?
तो एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेस हमने उसका देख लिया, उसके बाद थोड़ा सा फैक्ट बेस्ड भी इसमें होना पड़ेगा कि गवर्नमेंट की कौन कौन सी योजनाएं, पॉलिसी जिसमें चल रही हैं, उसके क्या मेजर पॉइंट्स हैं।
हम्म हम्म
और governance चूंकि अप्लाइड है तो थोड़ा इवेल्युएटिव एस्पेक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस पॉलिसी की शॉर्टकमिंग्स क्या है और उस पॉलिसी के फायदे क्या हैं।
हम्म
तो कॉन्स्टिट्यूशन का बेस देना है हमें और उसके साथ साथ करंट का उसमें मटेरियल डालना है।
डालना है, क्योंकि governance में पहले देखा गया है कि बहुत सारे ऐसे सवाल भी आते हैं जो स्टूडेंट्स को उसको समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
जी
तो सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग और क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग आप कैसे सजेस्ट करेंगे स्टूडेंट्स को कि इसको अटेम्प्ट करने के पहले आप ब्रेनस्टॉर्मिंग कैसे कर लो?
जी ये सर बहुत बड़ा मुद्दा है और ख़ास करके हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए जो मैं अपने अनुभव से जानता हूँ, ये बहुत बड़ी समस्या है कि वो क्वेश्चंस को कैसे समझेंगे, क्योंकि governance के क्वेश्चंस या इवन पॉलिटी के क्वेश्चंस वो चार पांच लाइनों के होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब ऐसी स्थिति में मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ बच्चों को कि आप पहले प्रश्न को टुकड़ों में तोड़ो, टुकड़ों में तोड़ने का मतलब कि पहली लाइन क्या कहते हैं।
हम्म हम्म
अब जैसे चार लाइन का क्वेश्चन है तो पहली लाइन में वो सिंपल दो तीन, पहली लाइन में कुछ इंफॉर्मेशन देंगे, सेकंड में देंगे, थर्ड में देंगे। तो अब पहली लाइन को पढ़ो, उसका कीवर्ड क्या है उसके बारे में आपको लिखना है। दूसरी लाइन का क्या है, जनरली तीसरी और चौथी लाइन में क्वेश्चंस होते हैं। तो एक तो वो लंबे क्वेश्चंस की हर लाइन को पढ़ें, उसके कीवर्ड को पॉइंट आउट करें और उस कीवर्ड को अपने आंसर में किसी भी तरह से इनकॉर्पोरेट करने का वो प्रयास करें। तो एक तो लॉन्ग क्वेश्चन में हमें ये देखना है। दूसरी बात कि लॉन्ग क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन की बहुत बड़ी समस्या आती है। दो सौ वर्ड्स लिखने हैं, क्वेश्चन के तीन पार्ट्स हैं, तो अभी के समय में इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन बहुत लंबा करने की जरूरत नहीं है। एक या दो लाइनों में इंट्रोडक्शन और एक या दो लाइनों में कंक्लूजन। तो governance के टॉपिक्स की हम बात करें तो इंट्रोडक्शन जनरली कॉन्स्टिट्यूशन से मिल जाता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन से आप उसका कॉन्स्टिट्यूशनल बेस ले लेंगे। ये इंट्रोडक्शन और कंक्लूड भी हम कॉन्स्टिट्यूशन का सहायता लेते हुए कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम इसके अदर एस्पेक्ट्स को भी टच करेंगे कि उसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट क्या है, मतलब इंटरडिसिप्लिनरी होते हुए उसका पॉलिटिकल एस्पेक्ट क्या है, सोशल एस्पेक्ट क्या है, एनवायरमेंटल एस्पेक्ट क्या है, साइंस से रिलेटेड उसमें क्या कोई इशू इन्वॉल्व है। तो लॉन्ग क्वेश्चंस को हमें ऐसे टैकल करना चाहिए टुकड़ों में बांटकर। एक और सर बात कहना चाहूंगा कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपको प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है तो आप एक बार उसको अंग्रेजी में जरूर पढ़ें, कई बार वो चीजें हल हो जाती हैं।
आसान हो जाता है।
जी।
स्टूडेंट्स जब अपनी तैयारी शुरू करते हैं तो यूजुअली हमने देखा है कि प्रीलिम्स के सिलेबस पर फोकस करते हैं और प्रीलिम्स की अप्रोच ज़्यादा वो फॉलो करते हैं, क्योंकि पहला तो हर्डल वही है।
जी,
लेकिन जब बात आती है आंसर लिखने की, तो अब स्टूडेंट्स को पता तो होता है कि हमने ये पढ़ा है, ये पढ़ा है, लेकिन उसको कम शब्दों में लिखने के लिए जो एक ब्रेन स्टॉर्मिंग करना चाहिए, माइंड मैप कर बनाना चाहिए, तो उसके लिए क्या आप सजेस्ट करेंगे कि पुराने सालों के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो, वहां से कुछ आइडिया ड्रॉ कर लो, कितनी रिलेवेंस है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की?
इसकी बहुत ज़्यादा रिलेवेंस है सर प्रीवियस ईयर्स की। और अगर मैं प्रिसाइजली बात करूं तो दो हज़ार बारह में upsc ने सिविल सर्विसेज का सिलेबस चेंज किया था। जो अभी अपना सिलेबस चल रहा है वो दो हज़ार बारह से आया और दो हज़ार तेरह के एग्जाम से वो अप्लाई हुआ है। तो ऑलमोस्ट दस या ग्यारह साल होते हैं। तो दस ग्यारह साल के सारे क्वेश्चंस हर सीरियस एस्पिरेंट को हल करना चाहिए। एक तो उसका फायदा है कि सबसे बड़ी बात कि आपको राइटिंग का तरीका आया, दूसरा आपको क्वेश्चन समझने की धीरे धीरे एक अंडरस्टैंडिंग विकसित होती है, तीसरा कि थीम बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं तो कई बार क्वेश्चंस रिपीट भी हो जाते हैं। तो प्रत्येक स्टूडेंट को ये सबसे प्राइम स्ट्रेटजी का पार्ट बनाना चाहिए कि वो last ten years twelve years के क्वेश्चंस को जरूर हल करें।
दोस्तों, एक और बात मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि सिविल सर्विसेज ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री दो हज़ार तेईस के जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उन्होंने जो टेस्ट सीरीज दी थी next ias में, और उनकी टेस्ट सीरीज की आंसर शीट वो next ias के वेबसाइट में अपलोडेड है। आप अगर जाएंगे फ्री रिसोर्सेस में, फ्री रिसोर्सेस में स्क्रॉल करेंगे नीचे टॉपर्स आंसर बुकलेट मिलेंगी, तो उनको आप देखिए। और ऐसी दो चार सैंपल आंसर शीट नहीं है बल्कि सैकड़ों की तादाद में वहाँ अपलोडेड है। उनसे भी आपको अंदाज़ा लगेगा कि जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, टॉपर्स हैं, वो कैसे अपना उत्तर लिखते थे, और उनको ध्यान में रख करके, उनको एनालाइज करके आप अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं। तो ये आपके लिए हेल्प करेगा। अब मैं आता हूँ International Relations की बात करते हैं कमल देव जी, क्योंकि आपका ये टॉपिक तो पूरी तरह से करंट ही है।
Current, yes sir.
और इस विषय में स्टूडेंट्स की क्या अप्रोच हो, सोर्स ऑफ स्टडी क्या अपनाना चाहिए उनको, और दोनों तरह की स्टूडेंट्स की बात करेंगे, एक वो जो इस बार लिख रहे हैं दो हज़ार चौबीस का मेंस, और एक वो जो प्रिपरेशन कर रहे हैं अगले आने वाले सालों के लिए।
सर सर सबसे पहले मैं जो इस बार मेंस दे रहे हैं, चूंकि उनके पास समय कम है और उनके लिए मेरी सलाह ये होगी कि सर सबसे पहले तो I R का जो चार क्वेश्चन आता है सर, एक क्वेश्चन और बड़ा स्पष्ट है सिलेबस, जैसा मंजेश जी ने कहा दो हज़ार तेरह के बाद से देखें, एक क्वेश्चन है सर ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन पे। सर अगर हम यू एन के छह ऑर्गन्स को अच्छे से तैयार कर लें, क्योंकि यू एन रिफॉर्म की बात हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी अच्छी लॉबिंग की है उसके लिए कि हम फिर से परमानेंट मेंबरशिप की ओर बढ़ें, तो ये हमेशा के लिए सर इससे भी आ सकता है, इतना इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये हमेशा तैयारी में हो। सर पिछले अगर सालों को देखें तो जब डब्ल्यू एच ओ कोविड के समय न्यूज में था सर, उस पर प्रश्न उठना ही था, आ गया। I L O पे आना था सर, आया। इस साल देखें तो सर जैसा आई सी सी ने नेतन्याहू जी इसराइल के प्रेसिडेंट पे उन्होंने एक एक तरह से उन्हें वार क्रिमिनल की बात कही है, क्योंकि नरसंहार की बात की गाजा पट्टी में, लेकिन उसका इम्प्लीकेशन क्या है? क्योंकि दो साल पहले जब यूक्रेन में वार किया पुतिन साहब ने, तो पुतिन पर भी उन्होंने ऐसा ही लगाया, लेकिन क्या उस प्रतिबंध का वास्तव में फायदा है? तो ऐसे जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है या ऑर्गेनाइजेशन है, क्या वास्तव में इनकी रेलेवेंस है जिस उद्देश्य से बनाए गए, थोड़ा अप्लाइड भी सोचना चाहिए। तो मेरा सर पहला तो एक क्वेश्चन इसी पार्ट से आता है जो बड़ा क्लियर है, अगर हम केवल पांच छह मुख्य जो न्यूज में इधर बीच रहे हैं और जिन पे ज्यादा फोकस रहा है इसकी तैयारी कर लें। अगले तीन क्वेश्चन जो है सर, जैसा आपने कहा सर यही सच है कि अगर मैं आज बोल सकूं तो ये सबसे गेस एरिया है, मैं हिस्ट्री में ये तो नहीं बता पाऊंगा यही आएगा, लेकिन I R में सर काफी हद तक ये किया जा सकता है, जैसा हम लोग अपने टेस्ट पेपर से भी दावा कर सकते हैं और देखा गया। दूसरा सर, जैसे बहुत सारे चेंजेस हैं, करंट को इस तरह से देखिए, अभी अगर करंट की अभी की बात करें सर, प्राइम मिनिस्टर का हमेशा से एक ट्रेडिशन रहा है कि जब वो ओथ लेते हैं, पहली बार देखिए जब दो हज़ार चौदह में आए तो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को अपनाते हैं। पहले वो नेपाल गए पहले बार में, दो हज़ार उन्नीस में फिर चयनित हुए तो वो मालदीव गए, नेबरहुड फर्स्ट। सर इस बार सबको चौंकाते हुए वो रशिया पहुंच गए। पहली बायलैटरल जो मीटिंग होती है वो रशिया जाते हैं।
रसिया में।
अब सर यहां पर रशिया क्यों इंपॉर्टेंट है?
सर उसी बीच में शायद बच्चों ने ध्यान दिया होगा कि I N S T C जो international north south transportation corridor है सर, दो ट्रेन रशिया से कोयला लेकर इंडिया आ चुकी है सर। और वो किस पोर्ट से? चाबहार से। ऑब्वियसली सर जब हम अरेबियन सी मुंबई से जाएंगे, चाबहार बंदरगाह, चूंकि पाकिस्तान तो बैठा है कि हमें रोके, लेकिन सर हमने ईरान, इसीलिए सर जो शब्द यूज किया था डोभाल साहब ने कि ये नेम चेंजर नहीं, हम गेम चेंजर। तो सर चाबहार से होते हुए फिर हम कैस्पियन सी होते हुए और फिर जो जा रहे हैं केवल बहत्तर सौ किलोमीटर सर। और पहले जब जाते थे वो सोलह हज़ार किलोमीटर पूरा यूरोप घूमते हुए स्वेज नहर से होते हुए।
घूम के।
तो सर अब ये हो चुका। अब पहली चीज रसिया तो दिख रहा है और अभी आ रहा है, अब हमें कैसे सोचना चाहिए सर? नंबर एक, करंट के जितनी भी बातें हैं, रशिया यूक्रेन वार एक तरफ, सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई, उसमें भारत का कैसे क्या क्या प्लस माइनस रहा, so, करते रहे सर स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ क्या रही, वीकनेस क्या रही हमारे में। दूसरा सर एक तरफ हम देखते हैं कि एक जो वार एक तरफ रशिया यूक्रेन का चल रहा है, उधर सर इजराइल और पैलेस्टाइन के चक्कर में रेड सी पूरा जाम पड़ा हुआ है, या फिर जो हौती विद्रोही हैं वो उसको
प्रीलिम्स में भी इनफैक्ट रेड सी पे सवाल आ गया,
आना था सर, आना था सर, आपसे डिस्कस भी हुआ था, हम लोगों ने डिस्कस किया था इस पे। और इस तरह की चीजों को देख के हमें ट्रेड से भी जोड़ना चाहिए कि I R international relation में जब इस तरह की जियोपॉलिटिकल चीजें हो रही हैं तो इसको कैसे हम बेहतर बना सकते हैं, और उसमें भारत कहाँ है सर, उसमें भारत की क्या भूमिका है, इस तरह के क्वेश्चन सर अगर हम करें। तीसरा सर एक तरफ देखें तो एक न्यू कोल्ड वार, एक सर लुई हॉल हैं, उन्होंने the new एक किताब लिख दी, और इसमें जब वो बात करते हैं कि क्या ये न्यू कोल्ड वार का समय आ गया है क्या, क्योंकि एक ब्लॉक बन रहा है सर रशिया चाइना का, और दूसरी तरफ वेस्टर्न यूरोप वैसा ही है, Iran, Russia, China, North Korea और भारत, फिर सर क्या वो नैम का एक बदलते हुए रूप में है? तो क्या वास्तव में जो नैम टू पॉइंट ज़ीरो की किसी एक थिंक टैंक ने बात की थी कि स्ट्रेटजी ऑटोनॉमी की बात की थी, क्या उस रूप में आ रहा है क्या? तो अगर सर हम चार पांच पहलुओं को बांट दें तो मैं गारंटी देता हूं सर कि एक ऐसा सेक्टर है जहां पे आपके अगर आपने करीबन बीस क्वेश्चन भी अच्छे तैयार कर लिए तो चार क्वेश्चन यहां से आपको जरूर से जरूर मिलेंगे। तो मेरा मानना है सर एक ऑर्गेनाइजेशन और तीन जो क्वेश्चन आते हैं, जो ट्रेंड दिखता है उसमें रशिया को लेते हुए ब्लॉक इंडिया के रिलेशन को करते हुए देखना चाहिए, जो वार इश्यूज है रशिया यूक्रेन और उधर सर इजराइल या हम पूरा मिडिल ईस्ट की बात, और तीसरा सर इकोनॉमी से जोड़ते हुए जिसकी क्लीन एनर्जी ग्लोबल लेवल पर I R कैसे उसे बढ़ा सकता है, ट्रेड की सर दिक्कतों को देखते हुए जो नए कॉरिडोर बन रहे हैं सर, हम चेन्नई से ब्लाटवॉस्की, अब हमने जो east corridor, far east corridor की बात कर रहे हैं जो अभी तक नहीं था सर, तो ये सब चीज सर भारतीय पॉलिसी को ये दिखाती है कि ये शॉर्ट टर्म पॉलिसी नहीं है, ये वास्तव में वहां के विकास के लिए है और ये लॉन्ग टर्म उसमें आएगी।
इजराइल और पैलेस्टीन, हाँ। हम्म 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 नहीं था। हम्म हम्म
और सर एक लास्ट बात, I R की सबसे अच्छी चीज सर यहाँ बहुत घुमावदार क्वेश्चन नहीं है, जैसा मैंने हिस्ट्री फर्स्ट एपिसोड में कहा, पॉलिटी में सर ने कहा, सर यहाँ बड़ा बस आपको पॉइंट पता होने चाहिए, पांच छह पॉइंट, और स्मार्टली वही जो सबने कहा कि पहले मैप बन जाना चाहिए, माइंड मैप।
हम्म
आपने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया, पांच पॉइंट लिखिए, कंक्लूजन लिखिए, वेल ऑफ। और सर मैं यहाँ श्योर करता हूं कि नंबर बहुत अच्छे पाए जा सकते।
बहुत अच्छा।
और हिंदी इंग्लिश सर, एक और लास्ट बात, ये मैं हमेशा कहता हूं, ये इंग्लिश और हिंदी का युद्ध नहीं है बेटा, समझ का युद्ध है, आपके पास इंफॉर्मेशन का युद्ध है, एनालिसिस का युद्ध है। सर
आपसे मेरा सवाल है current affairs को लेकर के अभिषेक जी, क्योंकि current affairs एक ऐसा टॉपिक है जो साल भर बच्चे पढ़ते हैं और हर विषय में कहीं ना कहीं इसका उपयोग होता है, तो इससे रिलेटेड क्या स्टूडेंट्स की स्ट्रैटेजी हो, किस तरह के आर्टिकल्स उनको पढ़ना चाहिए, सोर्स ऑफ स्टडी क्या होना चाहिए, और एग्जाम के लिए कितने महीनों का या प्रीवियस कितने ड्यूरेशन का current affairs उनको रिवाइज करना या पढ़ना जरूरी है?
जी सर। <clears throat> Sir पहले हमें ये देखना होगा कि current affairs किस तरह से महत्वपूर्ण है।
हम्म
अगर हम पूरे जो कंटेंट पार्ट है upsc के उसको हम डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइड करें तो एक स्टैटिक कंटेंट है, एक है जिसमें स्टैटिक और current affairs दोनों का ही मिश्रण होगा।
हम्म हम्म हम्म
एक ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो स्टैटिक होते हैं लेकिन inspired by current हो Current affairs होते हैं, और एक प्योरली current affairs होते हैं जैसे कि I R में भी होता है, ये सब चीज़ें होता है।
current affairs.
फिर सर जो current affairs के यूजेस होते हैं वो भी डिफरेंट टाइप के होते हैं। अब जैसे कोई क्वेश्चन डायरेक्ट current affairs पे आया तो मैक्सिमम current affairs उसका यूज़ हो रहा है, लेकिन सर जो नॉर्मल क्वेश्चंस भी हैं जब उसमें हम फैक्ट्स दे रहे हैं, डेटा पॉइंट्स दे रहे हैं या करंट से लिंक कर रहे हैं, तो वो एक एप्लीकेशन पार्ट दिखाता है जो एस्पिरेंट का है, तो कहीं ना कहीं उनको मार्क्स में हेल्प करता है। जब हम सोर्सेज की बात करते हैं सर current affairs की, तो सबसे जो प्राइमरी सोर्स है वो है गवर्नमेंट वेबसाइट्स एंड न्यूज़पेपर। तो गवर्नमेंट वेबसाइट जो पी आई बी हो गया या फिर कुछ जो ऑथेंटिक वेबसाइट्स है पी आर एस वगैरह भी हैं, तो यहाँ से बच्चों को कंसिस्टेंटली पढ़ना चाहिए। प्लस जो न्यूज़पेपर है उसमें दो मुख्यतः न्यूज़पेपर हैं इंग्लिश मीडियम के हैं, जो कि the Hindu newspaper, the Hindu और इंडियन एक्सप्रेस हैं, जिसका हिंदी रूपांतरण भी अवेलेबल है। जैसे next ias की मैगजीन में हम ये सोर्सेज जो अच्छे सोर्सेज है जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वहाँ से लेके फिर उसको हिंदी में हम लोग रीराइट करके फिर अपनी मैगजीन में डालते हैं और अपनी वेबसाइट पे भी हम लाना स्टार्ट कर रहे हैं। क्योंकि सर बहुत सारे पर्सपेक्टिव ऐसे होते हैं जो ऑथर पे डिपेंड होते हैं कि जिस जिसने वो आर्टिकल लिखा है, तो कुछ ऑथर हिंदी के भी अच्छे हैं जहाँ से हम लोग लेते हैं कंटेंट, लेकिन बहुत सारे ऑथर ऐसे हैं जो इंग्लिश मीडियम में ही लिखते हैं, जो मेजर इस न्यूज़पेपर में।
राइट.
जी सर।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जैसे इंग्लिश मीडियम में तो कंटेंट current affairs का बहुत जगह उपलब्ध होता है, लेकिन हिंदी मीडियम में कंटेंट अच्छा होना ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। और आपको खुशी होगी कि next ias के जब से हमने हिंदी मीडियम का अपना नया सेगमेंट स्टार्ट किया है, तो उसी क्वालिटी को जो इंग्लिश मीडियम में रहती थी उसी क्वालिटी के साथ हिंदी माध्यम में भी हर विषय के कंटेंट को हमने अवेलेबल कराया है। टेस्ट सीरीज हो, चाहे current affairs हो, चाहे मैगजीन हो, और आप next ias के वेबसाइट में जा करके current affairs को डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। दूसरा ये कि अब next ias के हिंदी माध्यम के सेंटर दिल्ली और जयपुर और प्रयागराज में हैं। अगर आपको किसी भी तरह का सहयोग चाहिए तो आप वहां से हमसे सहयोग भी ले सकते हैं।
अब हम बात करते हैं एनवायरनमेंट और डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर के संजीव जी। तो ये दोनों विषय कंटेम्प्रेरी हैं एक तरह से, और डिजास्टर मैनेजमेंट तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है और बड़ा स्कोरिंग है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जो डिजास्टर मैनेजमेंट को शायद वो एक सब्जेक्ट नहीं मानते, लेकिन वाकई में ये ऐसा सब्जेक्ट है कि जिसमें आप दूसरों से अपने आंसर को बड़ा अलग तरीके से लिख करके अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो इन दोनों विषयों में आप क्या स्टूडेंट्स को सजेस्ट करना चाहेंगे?
सर, मुख्य परीक्षा में पर्यावरण के जो बेसिक थीम या कंटेंट है, जैसे पर्यावरण क्या है, उसके निर्धारक घटक कौन से हैं, या जो फूड चेन है, फूड वेब है, इस पे मेंस पे कभी क्वेश्चन नहीं आया। क्वेश्चन आने का संभावना होता है जहाँ पर्यावरणीय समस्याएं हैं, बल्कि मैं यहाँ स्पेशली बोलूँगा कि इसका लिंक या जो एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है, ये सीधे संबंधित है पॉलिटी एंड governance से। क्योंकि अगर जैसे सर ने भी कहा कि फंडामेंटल राइट से इसको जोड़ करके यदि खेती भी फसल नष्ट हो रहा है तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको उसे जोड़ करके मुआवजा देने की बात की है। इसके अलावा थर्ड पेपर में तो डिजास्टर मैनेजमेंट मेंशन ही है। इकोनॉमी में बिना पर्यावरण के बेसिक चीज़ों को, जैसे खासकर सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया या जो डेवलपमेंटल इश्यूज है जिसमें कि हम सोशल जस्टिस से भी जोड़ते हैं, जैसे मेधा पाटेकर या किसी भी प्रकार के कोई भी जो सोशल एक्टिविस्ट है वो आंदोलन कर रही हैं या कर रहे हैं, तो उनके परिप्रेक्ष्य को जोड़ करके थोड़ा घुमा करके कई बार upsc ऐसा प्रश्न पूछता है। तो एक तो सर इश्यू हो गया पर्यावरण संबंधित कि जो अभी करंट अप्लाइड प्रॉब्लम्स है, जैसे अभी मृदा के क्षरण की समस्या है, मृदा के प्रदूषण की समस्या है, या मृदा जो खासकर जहाँ पे रेवाइंस बने हैं बुंदेलखंड के रीजन में, तो रेवाइंस भारत में बढ़ रहे हैं तो क्यों बढ़ रहे हैं, उनको रोकने के क्या उपाय हो सकते हैं, या वहाँ पर मृदा क्षरण को रोक करके या रेवाइंस को रोक करके उत्पादकता को कैसे बेहतर इंश्योर किया जा सकता है, तो कौन सा वहाँ पे मिनरल मिलाया जा रहा है, जैसे जिप्सम की बात की जा रही है। तो ऐसे कई प्रोजेक्ट्स हैं। और देखिए सर, हम थोड़ा सा इसको होलिस्टिक व्यू से जोड़ें तो राजस्थान पी सी एस की मुख्य परीक्षा में कई बार ऐसा प्रश्न पूछा गया है मुख्य परीक्षा में, हालांकि कम वर्ड्स के होते हैं, ट्वेंटी वर्ड्स के, फिफ्टी वर्ड्स के, कि किस चीज़ को मिला करके मृदा की उत्पादकता को बीहड़ क्षेत्र में बढ़ाया जा सकता है। तो एक तो हो गया पर्यावरण की समस्याएं, दूसरा जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो उपाय किए जा रहे हैं, उन उपाय में कई ऐसे टेक्नोलॉजीज आ रहे हैं। जैसे अब सिंचाई की हम बात करें सर, नहर सिंचाई से मृदा में लवणता की समस्या बढ़ रही है, लवणता की समस्या के बढ़ने से उत्पादकता तेजी से घट रहा है, तो हरित क्रांति के लाभों को इस प्रकार की पर्यावरणीय समस्याएं धीरे धीरे सीमित कर रही हैं। तो हम उसके परिप्रेक्ष्य को देखें तो अगर हम स्प्रिंकलर सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन को प्रमोट करते हैं तो न केवल जल के हम युक्तियुक्त प्रयोग को मैक्सिमाइज करते हैं, बल्कि साथ साथ पर्यावरण से होने वाले क्षरण को भी प्रतिबंधित कर देते हैं, रोक देते हैं। और इस प्रकार से रेगुलरली प्रश्न आ रहा है। तो स्टूडेंट्स को मैं सजेस्ट करूंगा कि भूगोल या पॉलिटी, इवन सर मैं एथिक्स की बात करता हूँ तो एथिक्स में भी इथिकल पॉइंट में आजकल इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा टच करने लगा है।
केस स्टडी में भी, हाँ सीधे इन्वायरमेंट एथिक्स में है नहीं चौथे पेपर में, तो एक लिंकेज बना करके वैसे एक क्वेश्चन सर प्रत्येक वर्ष आता है जो जीसी लियोंग का लास्ट ट्वेल्व चैप्टर चैप्टर्स है, हालांकि वो है विश्व का भौतिक भूगोल से, और उसमें प्रश्न आता है कि जो प्रादेशिक रीजन्स हैं, प्रदेश है विश्व के, जैसे विषुवतीय प्रदेश है या मानसूनी प्रदेश है, शीतोष्ण मानसूनी में चाइना आ जाता है।
हम्म हम्म
इस बार सर पीटी में एक बाउंड्री टूटा है कि पहली बार वो प्रादेशिक इस प्रकार के प्रदेशों में जो यूरोपीय प्रकार की जलवायु है, पीटी में वहाँ से एक प्रश्न पूछा गया है।
हम्म हम्म हाँ, वेस्ट कोस्ट क्लाइमेट का पूछा था।
तो मुझे हाँ तो सर मुझे लगता है इस बार उस बाउंड्री को मेंस में भी तोड़ा जा सकता है।
हम्म हम्म
ऐसे पहले क्वेश्चन पूछा जा चुका है विषुवतीय प्रदेश की जलवायु की विशेषता।
और उस सवाल में बहुत लोगों ने गलतियां की होंगी, हो सकता है कि वो इक्वेटोरियल क्लाइमेट को आंसर टिक करके आ गए हो।
बिल्कुल सर, मैक्सिमम लोग यही सोच रहे थे,
हाँ, क्योंकि उसमें जो रेनफॉल की रेंज दे रखी थी प्रीलिम्स में, वो पचास से ढाई सौ, उसको ध्यान में अगर किसी ने नहीं रखा तो उसका आंसर गलत चला जाएगा।
हाँ गलत चला जाएगा।
हम्म
तो सर इस जैसे आया हुआ है कि जो मरुस्थलीय प्रदेश है वो क्यों निर्मित होते हैं पच्चीस से चालीस डिग्री अक्षांश के बीच में, तो मुझे लगता है कि इस बार उस रेंज से बाहर निकल के, तो हालांकि इसको हम कह सकते हैं ये भौगोलिक प्रदेश है या जलवायु प्रदेश है, लेकिन सर जलवायु प्रदेश में वनस्पति को जलवायु का सूचक कहते हैं।
हम्म हम्म
जैसा वनस्पति है जलवायु वैसी ही होगी।
हम्म
वनस्पति फिर जो जंतु समुदाय उसको निर्धारित करता है। तो आप फिर देखिए पर्यावरण एक चेन में आता है, तो विद्यार्थी उन चैप्टर्स को, बल्कि next ias का जो हिंदी माध्यम का नोट्स है उसमें वो चैप्टर्स ऑलमोस्ट ट्रांसलेटेड फॉर्म में है, तो विद्यार्थी वहाँ से भी इसको प्रिपेयर कर सकते हैं।
हम्म हम्म
ये तो सर पर्यावरण, पर्यावरण की मूलतः समस्याएं मुख्य परीक्षा के लिए वैश्विक स्तर पे या राष्ट्रीय स्तर पे जो कुछ एक्ट बने हैं या उसको ठीक करने के, दुरुस्त करने के जो उपाय किए गए हैं वो।
हम्म
इसके अलावा थोड़ा सा हम चले अगर डिजास्टर मैनेजमेंट में, तो डिजास्टर मैनेजमेंट में आमतौर पे हिंदी माध्यम में देखा है कंसेप्ट की बहुत बड़ी समस्या है।
हम्म
जैसे आपदा को, जैसे हेजार्ड और डिजास्टर, इन दोनों में विद्यार्थी अंतर नहीं कर पाते, जबकि हेजार्ड का कभी प्रबंधन नहीं होता है।
हम्म हम्म
जैसे भूकंप आया, अंटार्कटिका में आया, तो कभी भी डिजास्टर नहीं हो सकता, क्योंकि उससे मैनमेड
हम्म वहाँ पर है नहीं ज़्यादा सेटलमेंट नहीं।
वो बेसिकली सुभेद्य नहीं हुआ, जिसको हम बोलते हैं वल्नरेबल।
हम्म हम्म
जब तक हेजार्ड वल्नरेबल नहीं होगा तब तक वो आपदा ही नहीं बनेगा, और जब तक आपदा नहीं बनेगा तो उसके प्रबंधन की बात नहीं होगी।
हम्म हम्म हम्म
तो जो बेसिक कंसेप्ट है, या जैसे हानि सिलक्यारा वाले समय ये रिपोर्ट आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी इस पर ध्यान दिया था, मतलब कई अखबारों में भी आया कि वहाँ पर रिस्क हंड्रेड परसेंट था, सुभेद्यता हंड्रेड परसेंट थी, मतलब रिस्क जोखिम हो गया, लेकिन वहाँ पे हानि जीरो परसेंट हुआ।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे पर्सपेक्टिव पे भी अब क्वेश्चन आने की संभावनाएं बन रही है, जो रेगुलरली हमारे पर्यावरणविद, इवन जो इकोनॉमिस्ट हैं इंडिया के और वर्ल्ड के, उन्होंने भी उसको रिकॉग्नाइज किया कि रिकॉग्निशन में ये कि भाई इंडिया में जहाँ पे हंड्रेड परसेंट वल्नरेबिलिटी हो, इसके अलावा रिस्क हंड्रेड परसेंट हो, तो चांस बनता है कम से कम फिफ्टी परसेंट तो लॉस होगा, बट लॉस हुआ जीरो परसेंट।
हम्म हम्म हम्म
तो इस पर्सपेक्टिव पे भी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं होंगी।
राइट। हम्म
सर मेरा गेस है कि बल्कि कृषि से खास करके पर्यावरण को जोड़ते हुए विद्यार्थी तैयार करें, क्योंकि प्रत्येक वर्ष आजकल दो क्वेश्चन कम से कम कृषि से पूछा जा रहा है।
हम्म हम्म और इस बार ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को अगर आप देखें तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जो पानी की कमी से जूझ रहे हैं और वाटर स्ट्रेस डिस्ट्रिक्ट्स बहुत सारे हैं इंडिया में और वर्ल्ड में भी।
बिल्कुल सर,
जैसे आप देखें तो विश्व के जो पहले पंद्रह ऐसे देश जहां सबसे पानी की ज़्यादा कमी है, पानी के पीने की कमी है, उनमें भारत का भी तेरहवां स्थान है। और उनमें जैसे कतर, इजराइल ये तो ऊपर हैं, शीर्ष पर हैं, लेबनान है, ईरान है, जॉर्डन है। भारत में रेनफॉल ज़्यादा होने के बावजूद यहाँ पानी की कमी है। उसका कारण है कि वाटर का मैनेजमेंट सिस्टम अच्छा नहीं है और पानी बहुत कम समय तक सीमित है।
बिल्कुल सर,
तो इन विषयों को भी देखना जरूरी है, क्योंकि अभी वर्ल्ड बैंक ने भी एक अपनी रिपोर्ट पब्लिश की है कि क्लाइमेट चेंज का शिक्षा में क्या प्रभाव पड़ रहा है ग्लोबल लेवल पर, और जब से ये ऑनलाइन एजुकेशन आया है उसकी उसका क्या एक रोल है।
बिल्कुल सर,
तो ये climate becomes a very important topic. Climate change भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हीट वेव हमने देखा ये पूरा भारत इस बार हीट वेव से सफ़र कर रहा था, तो ये भी इन्वायरमेंट और पर्यावरण से संबंधित विषय हैं। तो दोस्तों आज के इस डिस्कशन में बस इतना ही।
बिल्कुल सर।
अब अगले एपिसोड में हम दूसरे विषयों के साथ फिर आएंगे डिस्कशन के लिए। आप अपने कमेंट लिखिए और आप किन किन मुद्दों पे डिस्कशन सुनना चाहेंगे वो भी हमें सजेस्ट करिए, उन मुद्दों पे हम आगे आने वाले एपिसोड्स में डिस्कशन करेंगे। और next ias से अगर आपको किसी भी सहयोग की आवश्यकता हो तो आप ये मान के चलिए कि आपका इंस्टीट्यूट है, आप यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं, आपने next ias ज्वाइन किया या नहीं किया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अगर upsc सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको किसी भी तरह की जानकारी या कोई भी आपको सहायता हमसे चाहिए, हम आपके लिए सहयोग करने के लिए आतुर हैं और आप हमेशा हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, आप कभी भी आ सकते हैं। Thank you very much. जय हिंद।